2021 में मैं अपने सुस्राल गई थी वहां मेरी सासुमा ने एक अलगी तरह की मुझे पूड़ी बनानी सिखाई यह पूड़ी का जो तरीका है मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ चलिए सुरू करते हैं सुरू करते हैं एक कप मैंने ले लिया चने की दाल और इसको अच्छे से तीन-चार पानी दोलेंगे प्रपर जिससे कि इसमें जो डर्स्ट है वह निकल जाए इस तरह से और दोस्तों अगर आप चाहें दिसे भीगो भी सते हैं जिससे कि यह जल्दी बॉल हो जाएगा तो मै इसको दो के निकाल लेंगे मैं ले लिया कुकर और कुकर में सारे चने की डाल डाल दूंगी दो चुकी हो मैं 3-4 पानी डालेंगे पानी दोस्तों तीन-साज़ए तीन गिलास के बीच में पानी हम इसकंदर डालेंगे मस्कार मसाला बैर माला कीचन में अब सबी लोगों का बहुत दोस्तों कैसे आप सब लोग मित्पती बहुत ही अच्छे से होंगे और हाँ दोस्तों एक लिक्वेस्ट और करनी है पुरा वीडियो जरू ज़रू देखे चलिए वीडियो सूथ और डालेंगे हिंग डालने से अच्छा रहेगा और डालेंगे हल्दी एक छोटा चमच हल्दी डाल लिया जिससे की फ्लेवर काफी अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट के एकॉर्डिंग सॉल्ट सबको मिला लेंगे दोस्तों और हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक पकाएंगे उ एक बड़ा चमच देशी घी और थोड़ा सा टेस्ट के एकॉर्डिंग सॉल्ट इन सबको मिला के हम आटा लगा रहें दोस्तों इसमें थोड़ा सा मैंने अजवाइन भी डाला है जिससे की हमारा डाइजेशन अच्छा रहें दोनों तरफ मैंने चीज़ें एड किया क्यों इसमें बहुत जादा मसाले नहीं डाले जाते जो ऑथेंटिक बिहार की यह पूरी बनती है और इसलिए मैंने हींग और अजवाइन दोनों यूज किया है अब पूरियों में थोड़ा सा चेंजिस करके बनाने लगें वेरियसन होने लगी है जिसमें हम जिंजर और गाली य इसे कि यह सेट हो जाए इधर मेरा जो है आठ सिटी आ चुकी है उसके बाद में खोल के चेक कर लूँगी अगर दाल गल गई है यह देखिए ताल को इस तरह से गल जाना चाहिए तो फिर हम दाल को छान लेंगे और नहीं तो एक एकाज सिटी और लगाएंगे दाल का ध्य अजान रखने है नहीं तो दाल पूरी तरह से गल के लग जाएगी तो दोस्तो दोस्तो एधर रखना चेक जरूड और थंडी कर लिया मैंने थंडा कर से इस तरह से लाटी अजाए डाल की जाए यहाँ पीस लेंगे अग जान कर लेंगे अगे तो दाल को यह देखिए तो पूरी हमारी और अच्छी लगेगी जो दाना रहता है बीच बीच में हम ग्राइन करेंगे तो तो उसको हलका सा दोड़ लेंगे और जब हम खाएं ले तो बहुत अच्छा स्वाद आएगा इधर मैंने कड़ाई में ले ले लिया दो बड़े चमज सावु जीरा जो मैं हलके मैं और अच्छा पर बून लिया और डाल लिया मैंने वहल्का सा ओर डाक कलर कर लिया और डाल के अंदर डाल में पहले से नमक डाला हुआ है अब यह सॉल्ट भी थोड़ा सा ओर डालने की जरूवत है क्योंकि पाने के सम्हें साल्ट चला गया होगा Godrel तो हमारा प्रपर भ दोस्तों एक बड़ी बात इसमें जो पूरी बनती है अगर पसंद ना हो तो छोटी साइच की बना सकते हैं तो मैं बिहार में जिस तरह से बनता है मैं बिल्कुल ऑथेंटिक वैसी ही दिखा रहे हैं और इसको इस तरह से अंगठा अंदर रखते वे जो लोहिया होती है पेड इस तरह से जो नट को उपड़ की तरफ गोल-गोल करते हुए हाथों से बन कर लेंगे और यह ध्यान रखना है दोस्तों फिलिंग उतनी ही भनी है जदा भरेंगे तो फट जाएगी और हलका सा मैंने आटा पलाई कर लिया है आप चाहें तो घी के मदस से भी इसको बेल सकत को अधागा और मैंने बड़े सईच की पूरीन बेल ली एसी तरह से मैंने सारी पूरी यह जलेना है और इधर मेरा ऑने धाल ऑफ यहां मेरहों आप तो थोड़ा सा ध्यान रखना है और पूड़ी को उलट उलटके हमने तल लेना है हाँ दोस्तों अगर फट जाए तो चिंता ना कीजी उसको उल्टा करके हम उल्टा कर देंगे तो पूड़ी में सब तेल निकल जाएगा इस तरह से देखे हलकी से पूड़ी फूल भी गई है एक दम क्रंची और गोल्डन कलर की पूड़ी हो गई है हमारी पूड़ी खाने के लिए बिल्कुल रेड़ी है ऑथेंटिक बिहार की दल पूड़ी तयार है यह देखिए इसी तरह से सारी पूड़ी हमने बना लेनी है चलिए पूड़ी तोड़ के देख लेते हैं यह वाउ आप भी से ट्राइब कीजिए और अच्छा लगे तो लोगों सेर भी कर सकते हैं लाइक करना मिल्कूर मत भूलिए अब भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रेस करना मिल्कूर मत भूलिए सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत